Hello everyone, welcome to Rita Arora recipes. आज मैं आपके साथ कैरमल सॉस की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जिसे आप cakes में, मफिन्स, मिठाई, आइसक्रीम या फिर चॉकलेट्स में भी यूज़ कर सकते हैं और ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी होती है। तो चलिए फिर देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। सबसे पहले हम कोई भी भारी तले का बर्तन या फिर नॉन स्टिक पैन ले लेंगे। इसे बनाने के लिए हम आधा कप चीनी लेंगे। ये घर की नॉर्मल चीनी है जो दानेदार चीनी होती है, और इसे हम इस पैन में इस तरह से फैला कर डाल देंगे। फैला कर डालने से ये इवनली और अच्छे से मेल्ट हो जाती है। गैस का फ्लेम हम मीडियम रखेंगे और इसे मेल्ट होने देंगे धीरे धीरे। ना तो हम गैस का फ्लेम हाई करेंगे, आप इसमें जल्दी बिल्कुल ना करें वरना ये जल सकती है। और साथ ही इसको इसमें ना तो हम पानी डालेंगे और साथ ही इसमें चम्मच वगैरह कुछ भी नहीं चलाएंगे, क्योंकि अगर इस स्टेज पर आप इसमें चम्मच या कुछ भी चला देंगे तो चीनी जो है वो हार्ड हो जाएगी और चम्मच पर भी चिपक जाएगी, जिसे उतारना आपको मुश्किल हो जाएगा। और ये देखिए चीनी हल्के हल्के से मेल्ट होनी स्टार्ट हो गई है। तो अब हम पैन को रोटेट करेंगे इस तरह से, यानी इस तरह से घुमाएंगे थोड़ा सा, ताकि जो मेल्टेड चीनी है वो दूसरी चीनी को भी जल्दी से मेल्ट कर देगी। और ये देखिए चीनी जो है धीरे धीरे अच्छे से मेल्ट होती जा रही है और अभी हमने इसमें चम्मच बिल्कुल भी नहीं चलाना है। और ये देखिए चीनी पूरी अच्छे से मेल्ट हो चुकी है, इसका कलर कितना अच्छा गोल्डन सा हो चुका है। तो अब हम यहाँ पर गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे गैस से नीचे उतार लेंगे। अब हम इसमें एक चौथाई कप मक्खन डाल रहे हैं। ये अमूल बटर यूज़ कर रही हूँ, वो भी सॉल्टेड वाला है। आप इसमें सॉल्टेड बटर यूज़ करेंगे तो इसका टेस्ट ज़्यादा अच्छा आता है। और अब हम इसमें डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। कैरमल सॉस बनाने में जो भी आप इंग्रेडिएंट या सामग्री यूज़ करें वो रूम टेम्परेचर पर होनी चाहिए। और इसे डालकर हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसे वापस गैस पर रख देंगे और इसे हल्का सा यानी कुछ सेकंड्स हम इसे गर्म कर लेंगे। और अब हम इसमें एक चौथाई कप क्रीम डाल रहे हैं। यहाँ पर मैं अमूल की fresh cream यूज़ कर रही हूँ, आप किसी भी ब्रांड या किसी भी कंपनी की यूज़ कर सकते हैं। और इसे डालकर हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये देखिए इसमें कितना अच्छा कैरमल कलर आ चुका है। कैरमल सॉस ऑलमोस्ट रेडी है, पर हम इसकी शेल्फ लाइफ बढ़ाने के लिए अभी इसको थोड़ा सा और पकाएंगे। तो हम इसमें यहाँ पर दो चम्मच पानी डाल रहे हैं ताकि ये बहुत ज़्यादा गाढ़ी भी ना हो जाए। पानी डालकर हम इसे अब कुछ सेकंड्स के लिए उबाल लेंगे। गैस का फ्लेम हम लो टू मीडियम रखेंगे और इसे दो मिनट के लिए हम और पका लेंगे। और ये जो कैरमल सॉस है आप इसे फ्रिज में एक से दो महीने तक स्टोर करके भी रख सकते हैं और फ्रीज़र में तो आप इसे तकरीबन आठ से दस महीने के लिए स्टोर कर सकते हैं। और अगर आपको लगे कि ठंडा होने के बाद थोड़ा ज़्यादा गाढ़ा हो गया है या थिक हो गया है तो आप इसमें थोड़ा सा पानी डालकर इसे एक बार फिर से उबाल लें, तो इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। और अगर आप इसके साथ बटर स्कॉच आइसक्रीम या फिर बटर स्कॉच शेक बनाना चाहते हैं तो आप इसमें थोड़ा सा बटर स्कॉच का एसेंस डाल दें और बस आप इसके साथ कुछ भी डेजर्ट्स, मिल्क शेक बना सकते हैं और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है।
और ये हमारी कैरमल सॉस बनकर तैयार है। अगर आप इसमें इस तरह से चम्मच डालकर देखेंगे, ये देखिए चम्मच की बैक को अच्छे से कोट कर रहा है तो इट मीन्स ये बिल्कुल तैयार है। अभी हो सकता है आपको देखने में थोड़ा पतला लग रहा होगा, लेकिन ये ठंडा होने के बाद ये थोड़ा सा और थिक हो जाता है, यानी गाढ़ा हो जाता है। तो अब हम यहाँ पर गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे इस बाउल में निकाल लेंगे। और अभी हम इसे पहले थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। और ये देखिए कैरमल बिल्कुल ठंडा हो चुका है। और इसे बनाते समय बस आपको एक बात का ध्यान रखना है कि जब आप चीनी मेल्ट कर रहे हैं तो मीडियम या लो फ्लेम पर ही मेल्ट करें और उसका बहुत ध्यान रखें, क्योंकि अगर थोड़ी सी भी चीनी ओवर कुक हो जाती है तो उसमें हल्का सा बिटरनेस या फिर हल्का सा कड़वापन आ जाता है। तो आपको इस बात का बहुत ध्यान रखना है। और ये लीजिए हमारी कैरमल सॉस बनके तैयार है। आप इसे किसी भी डेजर्ट्स में, cakes में, मफिन्स में या फिर चॉकलेट्स में, आइसक्रीम्स में, शेक्स में, किसी भी चीज़ में आप इसे यूज़ कर सकते हो। ये बहुत ही वर्सेटाइल है। तो फ्रेंड्स, आप भी इस रेसिपी को अपने घर में ज़रूर ट्राई करें और अपने अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। और अगर आपको हमारी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो हमारे चैनल Rita Arora Recipes को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिए और पास ही लगे बेल आइकन पर ज़रूर प्रेस कर दें ताकि आपको नए वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। और साथ ही आप हमें फेसबुक और INSTAGRAM पर भी ज्वाइन कर सकते हैं और नई नई रेसिपीज़ के लिए।